World cup 2023 के लिए team india का ऐलान आज, इन खिलाड़ियों का बाहर होना लगभग तय। विश्व कप के लिए भारतीय टीम के सिलेक्शन का इंतजार हर किसी को है, वो इंतजार अब खत्म होने वाला है और आज एक बजकर तीस मिनट पर यानी कि भारतीय समय अनुसार डेढ़ बजे भारतीय टीम का ऐलान होने वाला है। श्रीलंका में एक मीटिंग होगी BCCI की, जिसमें टीम का ऐलान किया जाएगा, ऐसी खबरें मिल रही हैं। और इस मीटिंग के दौरान ही सामने आएंगे वो पंद्रह खिलाड़ी जो कि भारतीय टीम की तरफ से रिप्रेजेंट करते हुए नजर आएंगे भारत को विश्व कप में। विश्व कप क्योंकि भारत में ही खेला जाना है और सभी को इंतज़ार है कि कौन से वो पंद्रह खिलाड़ी होंगे जो विश्व कप में अपना जौहर दिखाते हुए नजर आएंगे। लेकिन टीम में कुछ खिलाड़ियों के अंदर आने की और कुछ खिलाड़ियों के बाहर जाने की यहाँ पर खबरें मिल सकती है। इस सिलेक्शन मीटिंग के बाद कुछ खिलाड़ियों का बाहर होना तो लगभग तय ही माना जा रहा है और उन खिलाड़ियों की संभावनाएं जो हैं वो पहले से ही सामने आ गई हैं कि कौन से वो खिलाड़ी हैं जो बाहर हो सकते हैं, जिनमें नाम निकलकर सामने आ रहा है तिलक वर्मा का, संजू सैमसन का और एक खिलाड़ी और हैं यहाँ पर प्रसिद्ध कृष्णा। तो ये खिलाड़ी लगभग कहा जा रहा है कि बाहर हो सकते हैं। बाकी पता चलेगा कि सिलेक्शन मीटिंग में क्या होता है। BCCI की तरफ से आ, कहा गया है कि इस मीटिंग में इंडियन मीडिया भाग ले सकती है और ये मीटिंग जो है श्रीलंका में होगी, जहां पर भारतीय टीम अब एशिया कप के मैचेस खेल रही है। बता दें कि team india के जो सिलेक्शन की वर्ल्ड कप की सिलेक्शन टीम की जो मीटिंग है और सिलेक्शन जो है वो देरी इस वजह से हुई है उसमें क्योंकि KLRahul की फिटनेस का जायज़ा लिया जाना था। बता दें कि KLRahul की मैच फिटनेस को अब चेक कर लिया गया है। पूरे पचास ओवर तक उन्होंने विकेट कीपिंग की है और सिलेक्टर्स का अब मानना है कि वे टीम में चयनित होने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं, क्योंकि विकेट कीपिंग का ही सबसे बड़ा ऑप्शन है जिसे भारतीय जो टीम मैनेजमेंट है वो लेकर चल रहा है वर्ल्ड कप के लिहाज से। अब दूसरी तरफ देखें तो ईशान किशन ने पाकिस्तान के खिलाफ इक्यासी गेंद में बयासी रन की पारी खेलकर सिलेक्टर्स को थोड़ा सोच में डाल दिया है, थोड़ा कंफ्यूज कर दिया है कि अब अगर KLRahul टीम में आते हैं, इलेवन में अगर आते हैं तो फिर बाहर कौन सा खिलाड़ी जाएगा। तो ये एक ट्रिकी सवाल रहेगा सिलेक्शन के लिहाज से भी और मैनेजमेंट के लिए भी जब इलेवन डिसाइड की जाएगी। लेकिन फिलहाल अपडेट यही है कि श्रीलंका में मीटिंग होने वाली है जिसमें BCCI जो है वर्ल्ड कप के लिए भारत की पंद्रह सदस्यीय टीम का ऐलान करेगा, जिसका सभी को इंतज़ार था। वो इंतज़ार अब महज कुछ ही घंटों में ख़त्म होने वाला है और सामने आएंगे वो पंद्रह खिलाड़ी जो भारत को रिप्रेजेंट करते हुए नजर आएंगे वर्ल्ड कप में। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NDTV Sports.